unacademy ने अपने एक टीचर karan sangwan को टर्मिनेट कर दिया। ये हुआ तब जब उनका एक वीडियो वायरल हो गया और इसके बीच राइट विंग और लेफ्ट विंग का घमासान हुआ। ऐसा क्या था उस वायरल वीडियो में? क्यों किया unacademy ने टर्मिनेट karan sangwan को? क्यों हो रहा है uninstall unacademy का ट्रेंड? क्यों लोग कह रहे हैं कि karan sangwan को पीएम बना दो? स्टूडेंट्स की क्या गलती है, वो इस सब में क्यों पिस रहे हैं? कौन इस पूरे मामले का फायदा उठा रहा है? अगर आप एक टीचर हैं, बिजनेस ओनर हैं या स्टूडेंट हैं या एक इन्फ्लुएंसर है, ये वीडियो आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है, क्या सच है, क्या झूठ है, मैं अपनी ओपिनियन और इस पूरे मामले को ब्रेक डाउन करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूं। अगर आपको जो भी ट्रेंडिंग में चल रहा है, अगर उस पर आपको एक बेखौफ पर्सपेक्टिव और ओपिनियन चाहिए तो ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन दबा के ऑल नोटिफिकेशंस चेक करना मत भूलना। मैं अब आगे चलता हूं, चलिए बात करते हैं कि इंसिडेंट है क्या। तो हुआ कुछ ऐसा कि karan sangwan अपना एक ऑनलाइन क्लास दे रहे थे, अपना एक लेक्चर दे रहे थे। ये लॉ पढ़ाते हैं बच्चों को, अभी कुछ जुडिशरी एग्जामिनेशन भी होने वाले हैं, तो उसी के टाइम पे कुछ आईपीसी सेक्शंस की बात हो रही थी, उसमें चेंजेस की बात हो रही थी। तो ये फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे थे because obviously जब कोई चेंजेस होते हैं और आपको नोट्स बनाने पड़ते हैं, फिर से नोट्स बनाने पड़ते हैं, तो फ्रस्ट्रेशन होती थी। इसी फ्रस्ट्रेशन में इन्होंने बोला कि भाई अब ये नोट वोट चेंज करने पड़ेंगे जो भी है।
अपना वोट दो, किसी पढ़े लिखे इंसान को अपना वोट देना, ताकि ये सब कुछ दोबारा जीवन में ना झेलना पड़े। ठीक है, चलो ठीक है, नेक्स्ट टाइम ध्यान रखिएगा, ऐसे इंसान को चुने जो पढ़ा लिखा हो, ठीक है, जो समझ सके चीजों को। सिर्फ ऐसे इंसान को ना चुने जिनको सिर्फ बदलना आता हो, नाम चेंज करना आता हो, है ना। तो मेक your decision properly, है ना।
पर ऐसा बोलने पे हुआ क्या ऐसा कि ये वीडियो वायरल हो गया। चलिए अब उसकी बात करते हैं। तो जैसे ही वीडियो social media पे आया, ऑब्वियसली क्योंकि इस वक्त जो रूलिंग पार्टी है वो बीजेपी है और उन्होंने बोला कि चेंजेस हो रहे हैं। चेंजेस कौन कर रहा है? ऑब्वियसली बीजेपी की वजह से हो रहे हैं, जो रूलिंग गवर्नमेंट है उसकी वजह से हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं निशाना किस पे साधा गया कि उनको वोट मत करना, मतलब बीजेपी को वोट मत करना। ये कोई भी बच्चा भी समझ सकता है कि एक तरह से तंज कसा karan ने बीजेपी पे, जो रूलिंग गवर्नमेंट है उस पे और मोदी सरकार पे। तो यहाँ राइट विंगर्स जो हैं वो सारे भड़क गए, लोग karan sangwan को ट्रोल करने लगे। इस ट्रोलिंग के चलते चलते लेफ्टिस्ट ने भी निशाना साधा। उन्होंने इस वीडियो को यूज करके कहीं ना कहीं ये बात फैलाई कि कैसे karan sangwan कितना ठीक बोल रहे हैं और एक्चुअली में जो एजुकेशन है वो बहुत ज़रूरत है उसकी पॉलिटिक्स में। तो इस बारे में बात करेंगे कि एक्चुअली मेरा क्या ओपिनियन है इस बारे में, बट ये हुआ। अब जरा ये समझते हैं पहले तो कि karan sangwan का बोलने का मतलब क्या था। karan sangwan ने ये बोला कि एजुकेशन इंपॉर्टेंट है, तो मेरा इस पर एक पर्सपेक्टिव है। देखिए, एजुकेशन बिल्कुल, अगर आप लॉ मेकर्स हो तो एजुकेशन अबाउट लॉ या एजुकेशन इन एनी वेज आपको हेल्प करेगी ही करेगी। पर ऐसा नहीं है कि एजुकेशन के बिना लोग सक्सेसफुल नहीं हो पाते। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे सामने। हमारे सामने बहुत स्पोर्ट्स स्टार्स के एग्जाम्पल्स हैं, हमारे सामने बहुत पॉलिटिशियंस या बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स के भी एग्जाम्पल्स हैं जिन्होंने अपनी पूरी एजुकेशन कंप्लीट नहीं करी। पर हाँ, अगर एजुकेशन की बात करी जाए तो आप एक इफेक्टिव लीडर और एक एफिशिएंट लीडर बन सकते हो अगर आपके पास एजुकेशन है, फंडामेंटल एजुकेशन अच्छा ही रहता है उससे, मतलब कुछ गलत नहीं है। But is the education necessary? I don't think so. To become a leader you need to have leadership qualities. और हमेशा एक किताबी बातें पढ़ के ही आपको एजुकेशन नहीं मिलती, आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी एजुकेशन देता है। अगर आपने किसी एक फंक्शन में या किसी एक डिपार्टमेंट, किसी इंडस्ट्री में अगर दशकों गुजार दिए हैं तो आपको एजुकेशन की जरूरत नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, एक लोहार जो होता है, जब वो अपने बेटे को ट्रेन करता है तो वो उसको स्कूल जाके वो चीज़ सीखने की जरूरत नहीं है। तो आप कई ऐसे आर्टिस्ट भी हुए हैं जिन्होंने टेक्निकल एजुकेशन जाने के बजाय घर में बैठ के अपने पैशन के थ्रू, अपने लगाव के थ्रू, अपने गिफ्ट के थ्रू वो चीज़ सीखी और उसमें प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पा पा के एक अलग लेवल पे वो पहुंच गए उस इंडस्ट्री में, उस प्रोफेशन में। तो इसलिए मैं कहूँगा कि ये तंज कसना कि एजुकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और एजुकेशन वालों को ही वोट करना चाहिए, ये कहाँ तक ठीक है गलत है। जब आप एक कॉर्पोरेट के लिए काम कर रहे हो, अगर आप एक इंडिविजुअल कैपेसिटी में एक टीचर हो, तब तो आप जो कुछ कहना आप कह सकते हो, because no you are not responsible for anybody else. But अगर आपको कोई सैलरी दे रहा है, कई ऐसे पॉलिटिशियंस भी हैं जो अपना एजेंडा चला रहे हैं, कुछ भी बोल रहे हैं धावा बोलने के लिए, पर अगर आपने सीरियसली कॉर्पोरेट में काम किया, मैंने उन्नीस साल काम किया कॉर्पोरेट्स में, तो मुझे पता है कि अगर आप एक कोड ऑफ कंडक्ट के अंदर नहीं बात करते तो आप सस्पेंड हो जाते हो। Is there in every company's code of conduct. तो कहीं ना कहीं you have to be responsible, you have to refrain from making political statements, specially जो आपको अलाउड नहीं है बोलना। आप पर्सनल कैपेसिटी में कुछ भी बोले तो कहीं ना कहीं ये चीज गलत थी। But at the same point of time यहां karan sangwan को इसके बाद unacademy ने इसी सारी चीजों के चलते चलते टर्मिनेट कर दिया। अब यहां एक प्रॉब्लम आती है, मैं आपको बताता हूं क्या। लेट्स टॉक अबाउट कि क्या karan sangwan को इस चीज के चलते चलते टर्मिनेट करना सही था या गलत था। तो सबसे बड़ी बात यह है कि गाइज, बहुत सारे बच्चे एक टीचर से इसलिए पढ़ते हैं not because of the brand of the company, but क्योंकि उस टीचर के साथ वो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, उस टीचर की बातें उनको अच्छी लगती हैं और वो फीस देते जाते हैं और उनके साथ एक रेपो बन जाती है। तो एकाएक एक टीचर को सस्पेंड कर देना या टर्मिनेट कर देना, सारा इंपैक्ट किस पे आता है? सबसे ज़्यादा लूज कौन कर रहा है इस सारे मामले में? वो है स्टूडेंट्स। और स्टूडेंट्स के साथ ऐसा करना मुझे नहीं लगता ठीक है। यहाँ सबसे ज़्यादा लॉस अगर किसी को हुआ तो स्टूडेंट्स का हुआ, उसके बाद टीचर को भी हुआ, unacademy को भी हुआ, उनकी रैपो को भी हुआ, टीचर भी बेकार की कंट्रोवर्सी में पड़ गए। ये सब कुछ बहुत ही ज़्यादा अफसोसजनक है। पर सबसे ज़्यादा गेन किसने किया आप सोच सकते हैं? सारे इन्फ्लुएंसर्स जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, जो सारे इस कंट्रोवर्सी और इंसिडेंट को यूज कर रहे हैं बस अपनी आइडियोलॉजी को सपोर्ट करने के लिए, अपनी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करने के लिए। I think they are the biggest gainers. पर लूजर्स कौन है? आप।
स्टूडेंट्स। तो आ, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं unacademy का एक कोड ऑफ कंडक्ट है, हर कंपनी का है। जैसे मैंने बोला कि मैंने भी कॉर्पोरेट्स में काम किया है, एक कोड ऑफ कंडक्ट को आपको रिस्पेक्ट करना चाहिए और वो वो सबसे पहली ट्रेनिंग होती है जब आप एक कहीं भी ऑन बोर्ड होते हैं, कहीं भी आपकी नौकरी लगती है तो सबसे पहले आपको कोड ऑफ कंडक्ट की ट्रेनिंग दी जाती है। मैंने बड़ी बड़ी कंपनीज में काम किया, एच एस बी सी जैसी कंपनीज में, जेनपैक्ट जैसी कंपनीज में, टी सी एस जैसी कंपनीज में। It's very very important, it's imperative that you go through those trainings. Having said that, जब आप, आप एक बी टू सी बिजनेस में जहां आपके जो कस्टमर्स हैं वो एक बच्चे हैं जिनका पूरा करियर ताक पे लगा है, वहां you have to be very sensitive about the decisions that you take. यहाँ कई लोग कह रहे हैं कि प्रेशर होगा unacademy पे इसलिए उन्होंने ये किया, बट जो भी है प्रेशर है, जो कुछ भी है, आप रिस्पॉन्सिबल और लायबल हो बच्चों के लिए। तो आप इमीडिएटली उनको टर्मिनेट करने के बजाय अगर वार्निंग दे देते, I am sure her company में वार्निंग का भी प्रोसेस होता है, एक गलती से किसी को भी टर्मिनेट नहीं किया जाता। तो सवाल यहाँ पैदा होता है कि क्या उन पर प्रेशर था इसलिए टर्मिनेट हुए या उनकी पॉलिसी इतनी स्ट्रिंजेंट है कि एक गलती पे भी टर्मिनेट किया जाता है। But on what cost? Cost is students. तो क्या स्टूडेंट्स के लिए बैकअप प्लान है? स्टूडेंट्स के जो जुडिशरी एग्जामिनेशन हैं क्या उनके लिए प्रॉब्लम नहीं होगी? अगर आप में से कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो karan sangwan सर से पढ़ते रहे हैं तो आप बताइए आपको क्या फील हो रहा है? क्या karan sangwan के टर्मिनेट होने से आपको इंपैक्ट पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा? आपका क्या व्यू पॉइंट है? और anyways, I want to ask teachers, I want to ask various companies, business owners, I want to ask various students कि आपका क्या विचार है। कई लोग ये भी बोल रहे हैं कि uh, साफ दर्शाता है ये टर्मिनेट करना unacademy का कि वो because वो तो भाई रोमन सैनी जो है वो तो प्रो बीजेपी, और उन्होंने क्लैरिफिकेशन दिया है कि भाई कोड ऑफ कंडक्ट, बट ऐसा नहीं है, वो तो भाई प्रो बीजेपी है, उन्होंने एक वीडियो भी डाला था वो भी डिलीट हो गया अब उनकी साइड से, वो प्रो बीजेपी कमेंट्स करते हैं। बट I think किसी की एफिलिएशन है, कोई प्रो बीजेपी है या नहीं, ये मैटर एक यूनिक ढंग से देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। और अगर यूनिक ढंग से देखा जाए तो मुझे लगता है इसमें बहुत ज़्यादा नुकसान स्टूडेंट्स का हुआ है। और at the same point of time Karan Sangwan की गलती रही, बट वो गलती टर्मिनेट करने लायक नहीं थी। I think social media के इतने प्रेशर पे नहीं आना चाहिए कि आपने वार्न करने के बजाय सीधा karan sangwan को निकाल दिया। बाकी karan sangwan ने अपने चैनल पे कहा है कि वो एक वीडियो लेकर आ रहे हैं,
कुछ दिनों से एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और जिस वीडियो की वजह से मैं कंट्रोवर्सी में आ गया हूँ और उस कंट्रोवर्सी की वजह से मेरे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो कि जुडिशियल सर्विस एग्जामिनेशंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनको काफ़ी सारे कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़े। साथ ही साथ में मुझे तो करने ही है कॉन्सिक्वेंसेस, मैं कॉन्सिक्वेंसेस काफ़ी सारे फेस कर रहा हूँ। वो कंट्रोवर्सी कैसे स्टार्ट हुई, किस वजह से स्टार्ट हुई, किस प्लेटफॉर्म पे स्टार्ट हुई, वो सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करने के लिए एक डेडिकेटेड वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ। वो वीडियो 19 अगस्त को रात को 8 बजे इसी यूट्यूब चैनल legal pathshala पे आपको लाइव मिलने वाली है।
वो देखने के बाद मैं भी जज करूंगा कि उनकी साइड ऑफ स्टोरी क्या है, क्योंकि अभी तक तो हमने देखा है social media पे सेंटिमेंट किया, उस वायरल वीडियो को देखा है, unacademy के रोमन सैनी जो फाउंडर हैं उनकी क्लैरिफिकेशन देखी, पर खुद karan sangwan का क्या कहना है वो देखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो देख के शायद मैं इस वीडियो के बाद पार्ट टू लेकर आऊंगा और अपना ओपिनियन जरूर दूंगा। आपको क्या लगता है गाइस जरूर बताना कमेंट्स में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो और वीडियो से कुछ समझ में आया हो, अगर नया पर्सपेक्टिव मिला और आप शेयर करना चाहें अपने स्टूडेंट ग्रुप्स में, अपने टीचर ग्रुप्स में, तो प्लीज शेयर करिएगा। मुझे जरूर कमेंट्स में बताना कि आपका की टेक अवे क्या है इस ओपिनियन के बाद, इस पूरी मामले के बाद, इसमें कौन सही है और कौन गलत है। मैं ऐसी बेखौफ ओपिनियंस इस चैनल पे लाता रहूंगा। मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye यार, अब कुछ नहीं छुपेगा।